नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
22 जनवरी को Jharkhand बंद, नक्सलियों की घोषणा से अलर्ट हुई पुलिस। Jharkhand में सक्रिय शीर्ष उग्रवादी संगठन भाकपा माओवादी ने 22 जनवरी को Jharkhand बंद की घोषणा की है। मिली जानकारी के मुताबिक भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda की गिरफ्तारी के विरोध में Jharkhand बंद बुलाया गया है। गौरतलब है कि भाकपा माओवादी Jharkhand रीजनल कमेटी के प्रवक्ता आजाद ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर यह घोषणा की है। गौरतलब है कि 13 जनवरी को भाकपा माओवादी के regional committee member Krishna Hansda को पुलिस ने गिरिडीह जिले के डुमरी थाना क्षेत्र अंतर्गत फतेहपुर से गिरफ्तार किया था। कृष्णा हंसदा पर पुलिस ने 15 लाख रुपए का इनाम घोषित कर रखा था। पुलिस ने कृष्णा हंसदा के पास से 2 लाख रुपए कैश भी बरामद किए हैं। उनकी निशानदेही पर पारसनाथ इलाके में लगातार अभियान चलाया जा रहा है। बता दें कि नक्सली कृष्णा हंसदा Jharkhand बिहार के सीमावर्ती इलाकों में काफ़ी सक्रिय था। Jharkhand में कक्षा एक से आठ के 45 प्रतिशत बच्चे फीस देकर लेते हैं प्राइवेट ट्यूशन। Jharkhand के ग्रामीण क्षेत्र में प्राइवेट और सरकारी स्कूल में कक्षा एक से आठ तक पढ़ रहे करीब 45.3 प्रतिशत बच्चे प्राइवेट ट्यूशन लेते हैं। इसके लिए बच्चे फीस भी चुकाते हैं। कोरोना महामारी या उसके बाद बच्चों के ट्यूशन लेने के आंकड़ों के ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है। 2018 में जहां कक्षा एक से आठ तक के 36.9 प्रतिशत बच्चे प्राइवेट ट्यूशन लेते थे, वहीं 2022 में यह आंकड़ा 45.3 प्रतिशत हो गया है। साफ है कि प्राइवेट ट्यूशन लेने की संख्या में 8 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी हुई है। यह बात एनजीओ प्रथम के द्वारा बुधवार को जारी शिक्षा की वार्षिक स्थिति असर 2022 रिपोर्ट में हुई है। रिपोर्ट वर्ष 2018 से 2022 के बीच राष्ट्रीय स्तर के साथ Jharkhand के 24 जिलों में 720 गांवों के 14,335 घरों में रहने वाले 3 से 16 आयु वर्ग के बच्चों के सर्वेक्षण पर आधारित है। Jharkhand होमगार्ड के सभी जिला इकाइयों की कार्यों की होगी समीक्षा। होमगार्ड के सभी जिला इकाइयों के कार्यों की एडीजी सुमन गुप्ता समीक्षा करेंगी। यह समीक्षा गुरुवार को कुल नौ एजेंडा को लेकर की जाएगी। एडीजी गृह रक्षा वाहिनी एवं अग्निशमन सेवा के द्वारा जारी किए गए आदेश में कहा गया है कि गृह रक्षा वाहिनी अंतर्गत सभी जिला इकाइयों के कार्यों की समीक्षा की जाएगी। सभी जिला कमांडेंट सभी एजेंडा बिंदुओं पर संपूर्ण जानकारी तैयारी के साथ अनिवार्य रूप से खुद की समीक्षा बैठक में उपस्थित रहना सुनिश्चित करेंगे। इसके अलावा जारी आदेश में कहा गया है कि सभी जिला कमांडेंट एवं जिला इकाइयों के कंपनी कमांडर इस बैठक में संबंधित पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सीसीटीएनएस द्वारा वीसी के माध्यम ससमय भाग लेना सुनिश्चित करेंगे।
पलामू में मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा, तीन गिरफ्तार। पलामू पुलिस ने हथियार बनाकर बेचने और खरीदने वाले तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस कप्तान को गुप्त सूचना मिली थी कि पलामू जिले के नावा जयपुर थाना क्षेत्र के कसवा खाड़ गांव का सूर्यदेव मिस्त्री हथियार बनाने और बेचने का काम करता है। सूचना को गंभीरता से लेते हुए एक टीम गठित की गई। गठित टीम ने छापेमारी कर सूर्यदेव मिस्त्री समेत हथियार खरीदने आए उमेश सिंह और विपिन बिहारी को गिरफ्तार कर लिया। तलाशी के दौरान पुलिस ने घर से तैयार हथियार और हथियार बनाने का औजार भी बरामद किया है। घर से एक दोनाली बंदूक, एक बीडीबीएल बंदूक, एक भरठुआ बंदूक, बंदूक का बट एक पीस, ट्रिगर गार्ड एक पीस, एक बाइक समेत हथियार बनाने वाले कई औजार मिले हैं, जिसे पुलिस ने जब्त कर लिया है। नियोजन नीति को लेकर राजनीतिक दल एक दूसरे को ठहरा रहे दोषी। Jharkhand में नियोजन नीति हमेशा से सियासत का विषय बना रहा है। राजनीतिक दल इसको लेकर अपने अपने तरीके से रोटी सेक रहे हैं। इससे राज्य के युवा दिग्भ्रमित होते रहे हैं। फिर राज्य में नियोजन नीति को लेकर राजनीति शुरू हो गई है। बता दें, Jharkhand हाई कोर्ट से 2021 में बनी नियोजन नीति खारिज होने के बाद ग्रेड थ्री और फोर्थ की बहाली ठप है। Hemant सरकार नया नियोजन नीति बनाकर युवाओं की नाराजगी को शांत करने की कोशिश में है। सरकार द्वारा बार बार यही कहा जा रहा है कि बजट सत्र से पहले नया नियोजन नीति बनकर तैयार हो जाएगा, लेकिन नियोजन नीति में क्या क्या प्रावधान किया जा रहा है इस पर सभी चुप्पी साधे हुए हैं। हालांकि नियोजन नीति बनकर तैयार हो भी जाता है तो सबसे पहले कैबिनेट से पास कराना होगा। इसके बाद विधानसभा से नियोजन नीति पारित होने के बाद राजभवन की मुहर लगेगी। Jharkhand कोरोना मुक्त, एक भी एक्टिव केस नहीं। ओमिक्रोन के नए वेरिएंट की तबाही की खबरों से उभरे खौफ के बीच Jharkhand के लिए एक राहत भरी खबर है। बता दें, राज्य कोरोना संक्रमण के एक भी एक्टिव केस नहीं है। Jharkhand में चार लाख से अधिक लोगों ने कोरोना को मात दी है। हम ऐसा कर पाए क्योंकि हमने जरूरी एहतियाती बरती है। ऐसा ही स्थिति कायम रखने के लिए हमें कोरोना गाइडलाइन का शत प्रतिशत पालन करना होगा। बता दें, धनबाद और Ranchi के एक एक कोरोना संक्रमित मरीज की 17 जनवरी 2023 की ताज़ा रिपोर्ट में संक्रमण नहीं मिलने के बाद एक बार फिर Jharkhand प्रदेश कोरोना संक्रमण मुक्त हो गया है। कोरोना संक्रमण ने Jharkhand में वर्ष 2020 के मार्च के अंतिम दिन 31 मार्च को दस्तक दी थी। देश के सर्वश्रेष्ठ डीएम की सूची में शामिल हुए देवघर डीसी। देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को नई दिल्ली में मंगलवार को एक्सीलेंस इन गवर्नेंस अवार्ड से नवाजा गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने यह अवार्ड इंडियन एक्सप्रेस द्वारा आयोजित कार्यक्रम में दिया। बता दें, भजंत्री को यह अवार्ड एमएसएमई कैटेगरी में मिला है। देवघर मार्ट के जरिए लघु व कुटीर उद्योग को इंटरनेशनल मार्केट से जोड़ने की दिशा में किए गए कदम के लिए श्री भजंत्री को उपरोक्त अवार्ड से सम्मानित किया गया। सम्मान समारोह में देवघर मार्ट पर एक लघु फिल्म भी दिखाई गई। अवार्ड मिलने के बाद डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने इसका श्रेय Jharkhand के सीएम Hemant सोरेन, मुख्य सचिव, राज्य सरकार, वरीय अधिकारियों, देवघर के वासियों सहित इन अभियान से जुड़े लोगों को धन्यवाद दिया है।
साहेबगंज के डीसी को ईडी ने भेजा समन। साहेबगंज के डीसी रामनिवास यादव को प्रवर्तन निदेशालय ने समन भेजा है। यह समन अवैध खनन मामले में भेजा गया है। बता दें, तेईस जनवरी को Ranchi के जोनल ऑफिस में उपस्थित होने को कहा गया है। अवैध खनन के आरोप में जेल में बंद पंकज मिश्रा साहेबगंज एसपी और डीसी से बात करने की बात सामने आई थी। बता दें कि अवैध खनन के आरोप में जेल में बंद पंकज मिश्रा से बात करने वाले सचिवालय व जिला स्तर के दो दर्जन से अधिक पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों को चिन्हित किया गया है। इन अधिकारियों में साहेबगंज के उपायुक्त रामनिवास यादव और एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा भी शामिल हैं। पाकुड़ में विस्फोट, तीन लोग गिरफ्तार। पाकुड़ के हिरणपुर थाना क्षेत्र के दुलमी डांगा गांव में बुधवार को अचानक बम विस्फोट से गांव सनसनी फैल गई। बताया जाता है कि इस घटना में घाघर जानी के जमीन हंसदा का दाहिने हाथ के चिथड़े भी उड़ गए हैं। इस घटना के बाद खेत में भाग रहे इनके दो साथियों को ग्रामीणों ने खदेड़ कर पकड़ा। इस घटना की सूचना मिलते ही थाना प्रभारी अमीन कुमार मौके पर पहुंचकर तीन व्यक्तियों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं तलाशी लेने पर पुलिस ने एक व्यक्ति के कमर से तीन राउंड लोडेड गोली के साथ पिस्तौल भी बरामद किया है। वहीं जैकेट के पैकेट से एक गोली मिला है। मिली जानकारी के अनुसार दुलमी डांगा निवासी मेसो मुर्मू के घर में घाघर जानी के जमीन हंसदा मौजूद थे। इस दौरान हाथ में रखा एक सुतली बम भी अचानक से फट गया और हाथ बुरी तरह से जख्मी हो गया। तीन मिनट में तीन केजी दही खाया और जीता प्रतियोगिता। राजधानी के होटवार स्थित मेधा डेयरी परिसर में दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इस प्रतियोगिता में शहर के सैकड़ों की संख्या में प्रतिभागी शामिल हुए। तीन श्रेणियों में आयोजित प्रतियोगिता में तीन मिनट में सबसे अधिक दही खाने वाले को पुरस्कृत किया गया। तीन मिनट में सबसे ज़्यादा दही खाने वाले प्रतिभागियों में बुट्टी मोड़ के रहने वाले संजय सिंह ने स्थान प्राप्त किया है, जिन्होंने तीन मिनट में करीब तीन किलो दही खाने का रिकॉर्ड बनाया। मेधा डेयरी प्रबंधक की ओर से संजय सिंह को दही सम्राट के खिताब से नवाजा गया। इसके बाद विनय सिंह ने करीब पौने तीन किलो दही खाकर दूसरे स्थान पर रहे, जिन्हें दही श्रीमान के खिताब से नवाजा गया। वहीं तीसरे स्थान पर मनोज मिश्रा रहे, जो ढाई किलो दही खाकर प्रतियोगिता में दही वीर का खिताब जीता है। Jharkhand में नक्सली कर्फ्यू का ऐलान। Jharkhand के कोल्हान प्रमंडल एरिया में नक्सलियों ने कर्फ्यू घोषित किया है। पर्चा गिराकर चेतावनी दी है कि लोग शाम छः बजे से सुबह छः बजे तक घरों से बाहर ना निकले। उन्होंने कहा है कि कदम कदम पर आईडी बिछाए गए हैं। नक्सलियों द्वारा कोल्हान प्रमंडल के चाईबासा के कुइडा चौक से नरसंडा एरिया तक तकरीबन चौंतीस किलोमीटर के दायरे में बम कर्फ्यू घोषित किया गया। मिली जानकारी के मुताबिक नक्सलियों ने चौंतीस किलोमीटर के दायरे में पड़ने वाले सभी गांवों में मानकी मुंडा, डाकुआ और ग्रामीणों के बीच पर्चा बांटकर कर्फ्यू की घोषणा की है।
ठंडी हवाओं के साथ होगी बारिश। दिल्ली सहित उत्तर पश्चिमी भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। उत्तर भारत के सभी राज्यों में तेज ठंड और घने कोहरे के साथ साथ शीतलहर का कहर जारी है। कड़ाके की ठंड के बीच मौसम विज्ञान विभाग ने बारिश का अलर्ट जारी किया है। बता दें, उत्तर पश्चिमी भारत में इक्कीस से पच्चीस जनवरी तक हल्की से मध्य बारिश हो सकती है। साथ ही 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा के साथ ओलावृष्टि होने का अनुमान है। पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में इक्कीस जनवरी से बारिश या हिमपात शुरू होगी और 25 जनवरी तक यह जारी रहेगी। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से मिलेगी एयर एम्बुलेंस। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से लोगों को एयर एम्बुलेंस, हेलीकॉप्टर व चार्टर्ड विमान की सुविधाएं मिलेंगी। यह सेवा झंकार एविएशन द्वारा 20 जनवरी से शुरू किया जाएगा। इसके लिए एयरपोर्ट के टर्मिनल बिल्डिंग में कार्यालय भी खोला जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.